हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं जितेंद्र अजमेरा The Crazy Programmers की तरफ से। आज वाले वीडियो में हम लेकर के आए हैं डिस्प्ले टाइप्स और उनकी वर्किंग, ठीक है, पार्ट वन। ये भी देखिए मैंने मल्टीपल पार्ट में बनाया है क्योंकि हर एक डिस्प्ले डिवाइस का फंक्शनिंग बिल्कुल अलग हो जाता है, ठीक है, इसलिए जो है मैंने इसे पार्ट्स में कैटेगरी वाइज तोड़ करके बनाया है। तो ये सबसे पहला पार्ट है डिस्प्ले टाइप्स एंड वर्किंग। अगर इससे पहले आपने अगर डिस्प्ले डिवाइसेस क्या होती है और कैसे काम करती है, उनका बेसिक फंक्शन क्या होता है, ये वाला वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएगा, आप वहाँ से वीडियो देख लीजिए ताकि आपको ये वीडियोज़ आसानी से समझ में आ जाएंगे। तो डिस्प्ले डिवाइस क्या होता है? डिस्प्ले डिवाइस कोई भी एक ऐसा हार्डवेयर हो सकता है जो कि आपको वीडियो, इमेजेस या टेक्स्ट जो है स्क्रीन पे शो करे, ठीक है, और वहाँ पे स्क्रीन पे जो कुछ भी शो होगा वो उसका सॉफ्ट कॉपी या डिजिटल वर्जन होगा, ठीक है। ये जो डिस्प्ले डिवाइसेज होते हैं अलग अलग तरह के होते हैं, कोई फ्लैट पैनल डिस्प्ले होता है, कोई कर्व्ड पैनल डिस्प्ले होता है। कर्व्ड पैनल डिस्प्ले हालांकि पहले की बात थी जहाँ पे एक्सटर्नल कर्व्ड प्लेन डिस्प्ले यूज़ होता था। अभी जो मार्केट में कर्व्ड डिस्प्ले आ रहे हैं बट वहाँ पे डिस्प्ले कर्व नहीं बल्कि पूरा का पूरा डिवाइस ही हल्का सा कर्व लिए हुए होता है, ठीक है। सो और बाकी मोस्ट ऑफ तो जो है फ्लैट पैनल डिस्प्ले चल रहा है। फ्लैट पैनल यानी कि जैसे आप लैपटॉप की स्क्रीन देख सकते हैं, घर पे जो आपके L E D L C D TVs लग रहे हैं वो भी फ्लैट पैनल डिस्प्ले के एग्जाम्पल है, ठीक है। अब डिस्प्ले को जो कैरेक्टराइज किसके अकॉर्डिंग किया गया, एक तो कलर कैपेबिलिटी, कितने तरह के कलर एनहेंस कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं, शो कर सकते हैं। Sharpness and viewability, sharpness is what, object कितना क्लियर दिख रहा है, उसका व्यू कितना क्लियर है, ठीक है, इस बेस पे। फिर तीसरा है the size of screen, screen की साइज के अकॉर्डिंग। और फोर्थ है द प्रोजेक्शन टेक्नोलॉजी, किस तरह की टेक्नोलॉजी की मदद से जो ऑब्जेक्ट प्रोजेक्ट किए जा रहे हैं। इन चार चीज़ों पर जो है डिस्प्ले को कैरेक्टराइज किया जाता है, ठीक है। अगर हम बात करें कंप्यूटर डिस्प्ले डिवाइसेस की तो इनके एग्जांपल हो सकते हैं CRT monitor, flat panel display, LCD, projector, touch screen और टीवी। टीवी में तो बहुत सारे टाइप्स अवेलेबल है, HD TV, plasma TV, ultra high HD TV, smart TV, इस तरह से, ठीक है। तो अगर बात करें तो मेजर डिस्प्ले डिवाइसेस जो है फिलहाल हम उनके वर्किंग बेस पे उनको डिवाइड करते हैं। पहला है आपका CRT cathode ray tube, दूसरा है आपका color CRT, तीसरा है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले जिसे हम एलसीडी बोलते हैं, चौथा है आपका लाइट एमिटिंग डायोड जिसे हम एलईडी बोलते हैं, पांचवा है डायरेक्ट व्यू स्टोरेज ट्यूब जिसे डीवीएसटी भी बोलते हैं, छठा है प्लाज्मा डिस्प्ले, सातवां है आपका थ्री डिस्प्ले, ठीक है। तो सब शुरुआत करते हैं हम Cathode Ray Tube से, ठीक है। पहले एक बार डायग्राम देख लीजिए, ठीक है। ये पुराने टाइप के टीवीज़ में आता था, पुराना मतलब जब वो बड़े बॉक्स टाइप टीवी आते थे ना, अगर आप लोगों ने देखा होगा तो अभी भी उस टाइप के मॉडल्स अवेलेबल है मार्केट में, लेकिन अब लोग जो है फ्लैट पैनल जो है फ्लैट टीवी लेना पसंद करते हैं। बाकी पहले के टाइम पे जो टीवी आते थे बड़े बॉक्स साइज़ के, रेक्टेंगल साइज़ के, स्क्वायर साइज़ के जो बॉक्सेस में जो टीवी आता था, ठीक है, वो उसका उसका जो डिस्प्ले होता था हल्का सा कर्व लिए हुए होता था, ठीक है। तो उसमें जो है CRT का इस्तेमाल होता था। अब इसको बोलते हैं Cathode Ray Tube. ये पूरी ही Cathode Ray Tube है, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर अगर हम देखें यहाँ पे बेस और कनेक्टर पिन से यहाँ से ना कैथोड की बारिश करी जाती थी इस पे, इस डिस्प्ले पे, डिस्प्ले के ऊपर फॉस्फोरस की लेयर होती थी। तो जैसे कैथोड हिट करता था फॉस्फोरस की प्लेट को, तो जिस जगह हिट करता वहाँ पे वहाँ का फॉस्फोरस वाला पार्ट चमकने लगता था, क्योंकि उसको एनर्जी मिलती थी। वो फॉस्फोरस एक ऐसा मटेरियल है जिस पे लाइट एमिट होते ही वो एनर्जी एब्जॉर्ब करता है, वो चमकने लगता है, ठीक है। और फॉस्फोरस अगर आपको देखना हो तो माचिस की तीली जो होती है उसके ऊपर जो लगा होता है वो भी एक तरह का फॉस्फोरस ही है, इसलिए उसको हल्का सा एनर्जी मिलते ही वो जलने लग जाता है। हालांकि ये वो फॉस्फोरस नहीं है जो आग पकड़ ले, ये बस खाली एनर्जी को एब्जॉर्ब करके ग्लो करने लगता है, ठीक है। ये है इलेक्ट्रॉन गन जहाँ से जो है इलेक्ट्रॉन्स जो है यहाँ पे डाले जा रहे हैं, ठीक है। ये है फोकसिंग सिस्टम जो कि निकले हुए इलेक्ट्रॉन को फोकस करता है। ये है आपकी डिफ्लेक्शन प्लेट्स, एक्स डिफ्लेक्शन और वाई डिफ्लेक्शन, जो कि आपके जो ये जो इलेक्ट्रॉन निकला है हिट होने के लिए, इसको किस डायरेक्शन में, लाइक किस डायरेक्शन में इसको भेजना है, हर डायरेक्शन में उसको भेजा जा सकता है विद द this plates. तो ये होता है आपका cathode ray tube, ठीक है। इसके अंदर यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई होती है, ये आपका इलेक्ट्रॉनिक गन है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन एनर्जी मिलने पे एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकलता है। ये आपका कंट्रोल ग्रिड वोल्टेज है, कंट्रोल ग्रिड वोल्टेज मतलब इलेक्ट्रॉन को एनहेंस करती है। देन फोकसिंग सिस्टम इलेक्ट्रॉन को फोकस करता है ताकि इलेक्ट्रॉन इधर उधर ना चला जाए, सीधा सामने की तरफ जाए। यहाँ पे डिफ्लेक्शन प्लेट है, चूंकि इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज लिए होता है तो ये प्लेट्स पॉजिटिव चार्ज लिए होती है, इस वजह से क्या होता है इलेक्ट्रॉन की तरफ खींचने लगता है। लेकिन ये उतना ही चार्ज अप्लाई करती है कि इलेक्ट्रॉन पूरी इनकी तरफ ना खींचे, बस हल्का सा डायरेक्शन बदल ले, और इस तरह से स्क्रीन पर उसको कहीं पर भी जो है प्लॉट कराया जा सकता है। इस तरह से जो है cathode ray tube काम करता था। और ये तो यहाँ पे सर्कुलर बताया है, ये एक्चुअली पूरा डिस्प्ले होता था टीवी का पूरा ही ये कंप्लीट, ठीक है। यूनिक मल्टीपल cathode ray tube लगी होती थी। वो पुरानी टीवी कभी एक खोल के देखने का मौका मिला, कभी कबाड़ी वाले के यहाँ मिल जाए आपको देखिएगा, वो पूरा जो बॉक्स सेटअप होता था ना, बड़ा सा डिस्प्ले, वो खुद ही CRT का हिस्सा है। ये जो डिस्प्ले है ना, ये इधर ये फिलोसो फॉस्फोरस वाला, ये उसका मॉनिटर होता था, डिस्प्ले जहाँ हमको दिखता था, ये पीछे उसकी ट्यूब जुड़ी होती थी, ठीक है। इट्स नॉट लाइक कोई स्मॉल ट्यूब, ये काफ़ी बड़ा ट्यूब होता था ग्लास का। कंपोनेंट्स ऑफ CRT की बात करें, इलेक्ट्रॉन गन, ये रही इलेक्ट्रॉन गन जहाँ से इलेक्ट्रॉन डिस्चार्ज होकर के बाहर निकलते हैं, ठीक है। फोकसिंग एंड एक्सेलरेटिंग एनोड्स, ये रहे जो कि क्या करते हैं कि इलेक्ट्रॉन की स्पीड को बढ़ाते भी प्लस को फोकस करते ताकि वो इधर उधर जाने की बजाय सीधा सामने की तरफ इन डिफ्लेक्शन प्लेट की तरफ जाए। Horizontal and vertical deflection plates, ठीक है, ये पॉजिटिव चार्ज होल्ड किए हुए होती थी, तो ये नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन को जो क्या करती थी जो है स्क्रीन पे किसी भी डायरेक्शन में फॉरवर्ड कर सकती थी, ठीक है। मतलब जो डिसाइडेड है उस हिसाब से अपनी मर्जी से कहीं पे भी जैसे कमांड्स मिलते उस हिसाब से उसको फॉरवर्ड करती थी। फॉस्फोरस कोटेड स्क्रीन, ये है हमारी फॉस्फोरस कोटेड स्क्रीन, जैसे ही वो इलेक्ट्रॉन यहाँ हिट करता था, ठीक है, एनर्जी लेकर के जो फॉस्फोरस का वो वाला पॉइंट जो ग्लो करने लगता था, हमको स्क्रीन पे वहाँ पे ऑब्जेक्ट दिखते थे, ठीक है। तो ये इसके जो है मेन कंपोनेंट्स है। दो टाइप की जो है, दो टाइप से जो है ये स्कैनिंग करी जाती थी। ये जो है ना, ये लगातार जो हिट हो रहा है दो तरह से होता था, raster scan और Random scan, ठीक है। Raster scan के अंदर हम देखें तो ये देखिए वो जो इलेक्ट्रॉनिक गन जो है उससे जो इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं वो देखिए लगातार इस तरह से हिट होता था कंटिन्यूसली। समझ लीजिए कि अगर आपने वीडियो गेम खेला तो उसमें क्या होता है, ऐसे dot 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 के शेप में लगातार निकलती हुई गोलियां दिखती है, उसी शेप में इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं, लेकिन स्पीड इतनी ज़्यादा होती है कि हमको एक बीम की तरह दिखता है। तो इसे समझ लीजिए वो बीम को मैं ऐसे यूँ पूरी स्क्रीन पे ऐसे, देन फिर अपन नीचे, फिर देन अगली लाइन, फिर ऐसे, फिर अगली लाइन, इस तरह से मैं पूरी स्क्रीन पे उस बीम को मूव करा रहा हूँ। उसको बोला जाता है स्कैन लाइन, ठीक है ना। स्कैन लाइन क्या करती थी, ये स्कैन लाइन लगातार पूरा जो है इसको स्कैन करती थी स्क्रीन को, एंड हॉरिजॉन्टल लेटरेस और वर्टिकल लेटरेस क्या करते थे, उस पॉइंट पे लाइट जो है इलेक्ट्रॉन को जो है हिट करवाते थे जहाँ पे हमें ऑब्जेक्ट दिखना चाहिए। सपोज जैसे मुझे अगर ए दिखाना है इस तरह से, तो इलेक्ट्रॉन जो है ना, मतलब वो प्लॉट तो पूरा ऐसे होगा वन टू थ्री पूरा ऐसा, लेकिन वहाँ पे मुझे ए ऐसे दिखेगा कंटिन्यूटी में। इसलिए जो पुराने टाइम के डिस्प्ले होते थे उसमें लगातार स्क्रीन हल्का सा ब्लिंक होते हुए दिखती थी, बहुत ही माइनर लेकिन ब्लिंक होते हुए दिखती थी, क्योंकि वो raster scan को फॉलो करती थी। Raster scan में क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन जो बीम जनरेट होती है वो पूरी स्क्रीन पे वन ऐसे, देन वापस फिर टू टू, देन वापस फिर थ्री, देन वापस फोर, इस तरह से वर्क करती थी, ठीक है। और एक बार में जब ये पूरी स्क्रीन को कंप्लीट करती थी इसको बोलते थे फ्रेम। तो एक सेकंड में 80 फ्रेम जो है एक बना मतलब कंप्लीट करती है, एक बार में एक सेकंड में 80 बार पूरी स्क्रीन को फ्रेम कर लेती थी। टीवी इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है। और ये दो तरह से काम करती है, हॉरिजॉन्टल रिट्रेसिंग और वर्टिकल रिट्रेसिंग। यानी कि अगर हम बात करें, ये देखिए ये, ठीक है, हॉरिजॉन्टल रिट्रेसिंग ये रहा और वर्टिकल रिट्रेसिंग इसको ऊपर जाने के लिए फिर से, ओके। तो इस तरह से ये काम करता था raster scan. Advantages, real time image बनती है, कई सारे कलर प्रोड्यूस होते हैं डिस्प्ले के लिए। डार्क सीन कैन भी पिक्चर, डार्क सीन्स को भी दिखाया जा सकता है। पहले क्या होता था एलसीडी के पहले के डिस्प्ले में क्या होता था, जी हाँ मतलब सॉरी ये इसके सी CRT के पहले भी डिस्प्ले बनाने की कोशिश की थी, वहाँ पे क्या होता था, जहाँ डार्क छोड़ना वहाँ पे लाइटिंग हुए थे तो डार्क दिखता था, तो एक्चुअली वो लिटरली में काफ़ी ओड दिखता था। तो यहाँ पे हम डार्क सीन्स भी शो कर सकते हैं। डिसएडवांटेज, इसका रेजोल्यूशन बहुत कम होता है, display picture line by line होती है तो हमें क्लियर दिखता है, इसको बोलते हैं रेंडरिंग। एक बार में एक पूरी इमेज को लाइन बाय लाइन जाकर के ड्रॉ करना, इसको बोलते हैं रेंडरिंग। तो इसका रेंडरिंग प्रोसेस काफ़ी फास्ट था, लेकिन फिर भी हमको जो है फ्लक्चुएशन दिखता था और ये काफ़ी कॉस्टली था। उस समय तो टीवी बहुत महंगे आते थे, ठीक है। सो, अब बात करते हैं दूसरे टाइप को ऑफ स्कैनिंग, उसको बोलते हैं Random scan. देखिए raster scan में तो क्या होता था, पूरी लाइन एक दो तीन चार, तो सपोज इस लाइन पे ये पॉइंट प्रिंट करना है, ठीक है, इस लाइन पे जो है कहाँ गया, इस लाइन पे यहाँ प्रिंट करना, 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 फिर इस तरह से करके ए बनाना है। तो ये पूरा, लेकिन पूरी लाइन प्रिंट करता था, मतलब पूरी लाइन को स्कैन करता था, इसलिए इसको raster scan बोलते हैं। Random scan में क्या होता है, Random scan में सीधा बीम जो प्रिंट करना उसी शेप में घूमती है, पूरी स्क्रीन को स्कैन करने के बजाय। ये देखिए यहाँ आई, इधर गई, ऊपर आई, इधर नीचे आई, तो यहाँ पे बीम को बिल्कुल उसी तरह से कंट्रोल किया जा रहा है, इसलिए इसको बोलते हैं Random scan. तो ऑब्वियसली बात है raster scan के मुकाबले बहुत ज़्यादा स्मूथली और बहुत तेज़ी से काम करती थी, क्योंकि इसके अंदर जो है अगर बात करें तो सीधा जो है पूरी फ्रेम को स्कैन करने के बजाय डायरेक्ट जो इमेज बनानी उसी डायरेक्शन में जो है बीम मूव करती है। और अगर इसके अंदर हम बात करें तो इसमें thirty to sixty time per second की स्पीड से जो है पिक्चर जो है वो क्रिएट हो सकती है, यानी thirty to sixty pictures per second की स्पीड से क्रिएट होती है। सोचो आप, तो इसका रेंडरिंग प्रोसेस कितना फास्ट होगा, ठीक है। एडवांटेजेस, हाई रिजोल्यूशन और स्मूथ लाइन ड्राइंग के सिस्टम पे काम करती थी। डिसएडवांटेज, ये सिर्फ वायर फ्रेम पे काम, it does only the wire frame, ये सिर्फ वायर फ्रेम पे काम करती है। What is wire frame? जिस चीज़ की इंफॉर्मेशन पहले से इनबिल्ट है उसी पे ही। It create complex scene due to flicker, ठीक है। और सीन लगातार फ्लिकर होते रहते थे क्योंकि इमेज लगातार बनी, वापस पूरी स्क्रीन फ्रेश हुई, फिर इमेज बनी, फिर पूरी स्क्रीन फ्रेश हुई। तो ये तो रास्टर में भी था, लेकिन इस रैंडम में भी, दोनों में ही जगह जो फ्लिकर इश्यू आ रहा था, ठीक है।
फिर बात करते हैं color CRT monitor की। ना what is colour CRT monitor? ये बिल्कुल वही है cathode ray tube monitor, बस यहाँ पे कलर प्रोड्यूस हो रहे हैं, ठीक है। और कलर प्रोड्यूस करने के लिए दो चीज़ें काम में आती है, पहला beam penetration method और दूसरा shadow mask method. इसके अंदर भी वही होता था कि इलेक्ट्रॉनिक बीम ही जो है थ्रो करी जाती है, बट यहाँ पे कलर क्रिएट करेगी। यहाँ पे क्या करते हैं एक्चुअली कि तीन तरह के कलर कॉम्बिनेशन होते हैं, रेड, ग्रीन एंड ब्लू। इन तीनों की मदद से हम लाखों कलर प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। तो CRT के अंदर, color CRT के अंदर दो चीज़ें काम में आती थी, beam penetration method और जो है एक और आपका shadow mask method. हम एक एक करके दोनों देख लेते हैं। देखिए ये हमारा beam penetration, इसमें क्या है, एक आपकी ग्रीन फॉस्फोरस लेयर है, एक आपकी रेड फॉस्फोरस लेयर है, इसी तरह से जो है एक ब्लू फॉस्फोरस लेयर होती है। ये हमारी इलेक्ट्रॉनिक बीम है। अब उसको किस लेयर तक पहुंचाना उसके अकॉर्डिंग उसी इंटेंसिटी की बीम प्रोड्यूस की जाती थी। अगर ग्रीन लेयर तक ही पहुंचाना है तो कम इंटेंसिटी की जो है लेयर दी जाती थी, अगर आपको जो है रेड लेयर तक पहुंचना है तो थोड़ी सी हायर इंटेंसिटी की, और अगर आपको और ज़्यादा हायर इंटेंसिटी ब्लू तक जाना है तो ज़्यादा हायर इंटेंसिटी वाली जो है बीम प्रोड्यूस करी जाती थी। और अगर कोई बीम इन लेयर्स के बीच तक ही पहुंचाई जाए तो इन लेयर्स के कॉम्बिनेशन से बनने वाले कलर बनते थे। जैसे यहाँ पे ग्रीन और रेड के बीच में ऑरेंज और येलो कलर बन सकते हैं। तो इस तरह से जो color CRT work करता था, ठीक है। Advantages, better resolution, half cost, यानी नॉर्मल पहले वाले CRT के मुकाबले, मतलब उसके मुकाबले काफ़ी कम कॉस्ट आती है इनकी, और ये इनएक्सपेंसिव होते हैं, ठीक है। लेकिन सिर्फ चार पॉसिबल कलर बनते हैं, ठीक है, एंड टाइम कंज्यूमिंग। हालांकि उन चार कॉम्बिनेशन से मल्टीपल कॉम्बिनेशन बनते हैं, पर ये टाइम कंज्यूमिंग होता है। इसलिए पहले के टाइम पे जो कलर टीवी होते थे वो बोले कलर टीवी होते थे, पर उनमें इतना मतलब कलरफुल चीज़ें नहीं दिखती, कलर आपको डिम दिखते थे, ठीक है। Shadow mask method, देखिए इसके अंदर भी क्या होता है एक्चुअली में अगर हम देखें तो ये देखिए इसमें जो है तीन अलग अलग गन्स ले ली, इलेक्ट्रॉन जो है अलग अलग गन ले ली। एक जो गन है, ठीक है, वो ग्रीन कलर की जो है इलेक्ट्रॉन्स एमिट करेगी, दूसरे जो ब्लू कलर के और तीसरा जो रेड कलर के। नाउ ये ऐसा नहीं है कि भाई इलेक्ट्रॉन्स कैसे कलर चेंज कर रहे हैं, actually different type of material जो होते हैं उनके अलग अलग कलर प्रॉपर्टीज होती है, इसलिए यहाँ पे तीन अलग अलग कलर गन्स हमको देखने को मिल रही है। इन तीनों कलर गन से जब जिस कलर की रिक्वायरमेंट होती थी उस कलर से उस टाइप का जो है इलेक्ट्रॉन पास आउट किया जाता था। अब वो स्क्रीन पे कहाँ जाकर के हिट करेगा उसके लिए एक shadow mask काम में लिया जाता था। ये shadow mask के थ्रू जो है बीम क्रॉस होती थी एंड then ये shadow mask जो एक तरह से मतलब डिसाइड करती थी कि बीम को इधर भेजना है, इधर भेजना है, किधर भेजना है, ठीक है। सपोज जैसे स्क्रीन पे इस जगह प्रिंट कराना है तो इस वाले बीम में से जो है इलेक्ट्रॉन बीम्स बाहर आ सकती है इस वाले होल में से, लेकिन अगर नहीं प्रिंट कराना है तो shadow mask इसको यहाँ पे इस जगह पे हिट झेल लेगा ब्लैंक जगह पे, तो बीम आगे जा ही नहीं पाएगी। तो यहाँ पे क्या हो रहा है shadow mask में, shadow mask में मल्टीपल होल्स होते हैं, इन होल्स से ही ये जो है आपके जो इलेक्ट्रॉनिक बीम से होकर के निकलती है एंड then इसकी वजह से ही, इसकी मदद से ही जो है different type of character, symbols और इमेजेस जो है वो डिस्प्ले पे आपको दिखाई देती है। तो ये है आपका shadow mask CRT। इसके एडवांटेजेस की बात करें तो वाइड लेंथ पिक्चर इसमें बन सकती है, रियलिस्टिक इमेजेस दिखती है, ठीक है, आरजीबी कलर का इसके अंदर इनलाइन अरेंजमेंट किया गया है। डिसएडवांटेजेस, ठीक है, इसके अंदर जो है सेम होल में तीनों ही थ्री बीम्स को एक साथ सपोर्टिव कर पाना, यानी जो इमेज जो दिख रही ना, ये सिर्फ इमेज भी इमेज नहीं है, रियलिटी में ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता। पुअर रिजोल्यूशन, इसका रिजोल्यूशन पुअर है क्योंकि अलग अलग कलर प्रोड्यूस करने के लिए अलग अलग इलेक्ट्रॉन बीम का इस्तेमाल हो रहा है, तो अलग अलग मटेरियल काम में आ रहे हैं, तो हर एक की इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिक बीम की जो रेंज जो है एक दूसरे से थोड़ी सी अलग अलग होने की वजह से रिजोल्यूशन में प्रॉब्लम क्रिएट होता है। ठीक है, तो ये थे हमारे CRT, color CRT। ठीक है, दोनों की देखा हमने, ब्लैक एंड वाइट CRT में कौन से दो टेक्निक काम आती है और color CRT में कौन से दो टेक्निक काम आती है, दोनों ही हमने देख ली। ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ इसके अंदर आपको जो है CRT का पूरा कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी अभी भी आपके मन में कोई डाउट है या कोई क्वेरी है तो मैं सजेशन हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएं। किसी भी तरह के सजेशन और फीडबैक के लिए भी आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बता सकते हैं। हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसी तरह की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलते रहेंगे। इस वीडियो के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएंगे। हमने अभी तक जितने भी वीडियोस बनाए हैं उनके लिंक और उनके नोट्स के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएंगे। The crazy programmers की तरफ से आज के लिए बस इतना ही।